हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education। यदि आपको रात को अच्छी नींद लेने के बाद भी दिन में थकान बनी रहती है, कमज़ोरी बनी रहती है, depression बना रहता है और आप बहुत अच्छा फील नहीं करते हैं तो आपको thyroid का प्रॉब्लम हो सकता है, आपको hypothyroidism हो सकता है, आपको deficiency हो सकती है थायरोक्सिन सोडियम हार्मोन्स की। तो ये बहुत कॉमन सी प्रॉब्लम है नाउ डेज। बहुत सारे पेशेंट आके कंप्लेन करते हैं कि वो पूरी नींद लेते हैं, समय से खाना खाते हैं और इवन एक्सरसाइज भी करते हैं, सब कुछ नॉर्मल है, सब कुछ ठीक है, लेकिन फिर भी उन्हें वो एनर्जी और एक्टिवनेस डे टाइम में नहीं आती है, लगातार थकान बनी रहती है। तो thyroid होने के कुछ सिम्टम्स हैं। Thyroid होने के बाद, थायरॉक्सिन सोडियम हार्मोन्स की deficiency होने के बाद कुछ सिम्टम्स आते हैं। और thyroid में समझने वाली बात यह है कि दो तरह का thyroid होता है, एक जिसमें आपको मोटापा आता है, वेट बढ़ता है, एक thyroid जिसमें कि आप कमज़ोर हो जाते हैं, यानी आप पतले हो जाते हैं, आपको भूख कम लगती है, कंटिन्यूसली वेट कम होता है। तो आज हम बात कर रहे हैं hypothyroidism की, जिसमें कि आपको weight gain होगा, हेयर फॉल होगा आपका, और आपके अंदर वीकनेस रहेगी, आपको stress आएगा, आपको anxiety हो सकती है। आपको कई बार नाइट में ये देखा जाता है कि sleeping डिस्टर्बेंस मीन्स आपकी नींद टूट टूट के आती है, या कई बार आपको नेक पे या मतलब पीछे स्टिफनेस लगती है, भारीपन लगता है, अचानक पसीना आना, अचानक मूड स्विंग होना और मेंस्ट्रुअल साइकिल की जो गड़बड़ियाँ होती हैं वो thyroid से डायरेक्टली रिलेटेड हैं। बट थायरोक्सिन सोडियम हार्मोन्स की deficiency और thyroid की जो बीमारी है, केवल वो एक thyroid की बीमारी नहीं है। यदि किसी को thyroid की बीमारी है और वो उसका treatment ना ले, उसका इलाज ना कराए, मेडिकली उस पर यदि आप अटेंशन नहीं दे रहे हैं, लापरवाही कर रहे हैं, तो thyroid की बीमारी से और भी दूसरी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, क्योंकि हार्मोनल चेंज आ सकता है बॉडी में और दूसरे हार्मोन्स का सिक्रीशन भी प्रभावित हो सकता है। जैसे कि यदि आपको थायरोक्सिन सोडियम हार्मोन्स की deficiency है, जब तक आप उसको नॉर्मल नहीं करेंगे, उसकी टैबलेट नहीं खाएंगे, उसको मैनेज नहीं करेंगे, आपको प्रेगनेंसी नहीं आएगी। Thyroid जो सोडियम हार्मोन्स है प्रेगनेंसी में उसका डायरेक्टली रोल है, क्योंकि वो आपके ओवुलेशन को, आपके फर्टिलाइजेशन प्रोसेस को डायरेक्टली कंट्रोल करता है। And even in the main में मेल के अंदर जो आपका स्पर्म काउंट है, यदि आपको थायरोक्सिन सोडियम की deficiency लगातार बनी रहेगी तो आपका स्पर्म काउंट भी लो हो जाएगा। दूसरा, फिर स्किन के टेक्सचर में एक चेंज आता है, मूड के लेवल पे एक चेंज आता है, और कंटिन्यूस यदि ऐसा रहेगा तो आपको लो ब्लड प्रेशर की बीमारी आ सकती है उसके साथ, या फिर हाई ब्लड प्रेशर आपका हो सकता है। दूसरा, फिर जोड़ों के दर्द की जो बीमारी है, यानी जो आर्थराइटिस है, जो जॉइंट pain है, that is also directly link with Thyroid problem and calcium and the vitamin D. यदि आपको इस तरह के कोई सिम्टम्स हैं, आपको इस तरह से थकान होती है, डे टाइम में कमज़ोरी बनी रहती है, आपका हेयर फॉल हो रहा है, आपका स्किन ड्राई रहता है, आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल में प्रॉब्लम है, आपका वेट बढ़ रहा है, तो इमीडिएटली आपको मेडिकल एडवाइस की ज़रूरत है। उसमें आपका एक thyroid का टेस्ट और एक एक्सरे अल्ट्रासाउंड कराने के बाद डॉक्टर आपको ये डायग्नोसिस बना के ये बताएंगे कि आपको ये प्रॉब्लम है और उसकी मेडिसिन आप लें रेगुलरली आ, तो आप ठीक भी हो जाएंगे। But along with that you have to modify your life style. Exercise ज़रूर करें और टाइम से खाना खाएं और पूरी नींद लें, क्योंकि thyroxine sodium hormones directly stress से और आपकी स्लीप की क्वालिटी से और आपके खाने से जो क्वालिटी आपका फूड की क्वालिटी है उससे डायरेक्टली प्रभावित होता है। तो along with the tablet medicine के साथ साथ अपनी लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन और आप अपने फूड को भी करेक्ट करें। यदि आपको hypothyroidism है तो आप अखरोट, बादाम और पिंड खजूर आप अपने खाने में शामिल कर सकते हैं। That will help. Thank you very much and take care yourself.